नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमन खर्णा हम्योपेटिक क्लिनिक पे आपका फिर से स्वागत है, साथियों, आज हम बात करेंगे बड़ी प्रिकुलियर कंडिशन की, जो कि एक सामाधिक रूप से आपको बहुत पीछे ले जाती है, और भी बिला वज़ा, बिला वज़ा इसलिए कि आप उसकी जरूरत नहीं है, लेकिन आप वो करते हैं, जी हम बात करेंगे कलेक्टो मीनिया की, यानि एक चोड़ी करने की, समान चोड़ी करने की आदत की, कई लोगों को यहाँ तकलीफ होती है, वहाँ बता नहीं पाते हैं, पॉब्लिकली, लोगो उसे कहनी पाते हैं, सैकेट्रिस पात जाते हैं, अपना इलाज कराते हैं, लेकिन उनका काम नहीं बनता, अभी आपने हाली में देखा होगा कुछ दिन पहले की बात है, अब जब यह हम वीडियो आई बना रहे हैं, कि अभी एक विजेसी हिरोईन थी, बहुत पड़ी हिरो करने का, वो एक छोटा सा को यह मूठी नहीं चुराएगी, जो खुद हाथ में काट्रियर के डायमेंट की सिंगल, डायमेंट की जो है, सॉलिटैर की जो है वाहां मूठी पहने हैं, वो इन कुछ सौ डालर की चीज चुरा के क्या करेगी, लेकिन उसकी वो आदत है जो उसक म मृपको इसकी आदत है, बत्कारगर जभाएजाती होनि आफिल में इसको ठीक करने की हम आपको बताते हैं गैट्वियु यादक चौरी यादि कि चोरी की आदत को खत्म करने की तसकारगत हुमियोपेटिक दवाय कि सबसे पहले साथ ही जान लेते हैं क्लेक्टोमेनिया यादि समान चोरी करने की आदत होती क्या है क्लेक्टोमेनिया समान चोरी करने की वह वह बात होती है कि आप को समान चोरी करते हैं जिसकी आपके नहीं है वा आप के लिए ज़रूरी नहीं है लेकिन आप हो काम गल्ट काम करते हैं So that's true that I get हे समानाचोरी करने की आदत यहाँ जो सरी की आदत की समाधीज कुरा ही है मदल्म उन लोगों को जिनको चोरी की ज़वरत नहीं है, लेकिन वाप चोरी तो समारी कुरा ही है। यहाँ विचimaan और आ है कि आपको ज़वरत ही लेकिन आप चोरी कर रहे हैं असाय को तो इसको पारण करना का तना कही आपने चोरी करीए अपने यह There aãy be a इंप्रटासुडन्य टेरेट होता है ब्रेइं में जिसको लो और विड तो प्रकलिओर कर हुआ निया। तो जब अपिवलुसी बिहेवियर हुआ। उसको हुआ Kletominyan. तो जो है, जब आपके लोग मोड हुआ, तो आपको चोरी करने का मन करा जब serotonin सिक्रीट हुई. और फिर आप ने चोरी करिये. दूसुरी जो इसमें आती है भाती है दोपामीन की. दोपामीन आपको प्लेजर और जोई देती है. तो जब आपने चोरी करी, तो कुछ लोगों ने चोरी करी, उसके उनके डूपा मील सिक्रीट होने लगा, उनको प्लेजर और जॉय बिलने लगा, तो वो इसी तरह चोरी के अन्वरत आदत अपनी जारी रखते रहे, एक नसी की भाती, तो यहां कुछ कॉदेश हो सकते हैं, स समान चोरी कर नहीं कर पाता है, तो बड़ी बेचैटी, एंजाइटी महसूस करता है, और समान चोरी कर लेता है, तो बहुत दुख महसूस करता है, उसको ग्रीफ होता है अंदर से कि हमें तो इसकी जबरती नी थी, हम इसको क्यों चोरी कर लाए, लेकिन चोरी तो चोरी है, ये समाज कहाँ ये बात को समझडा है और समाज क्यों समझे जिसके दुकान से चोड़ी हो रही है वो तो यही 草स करेगा कि आपने उसके ऐसे समाज चुराया तो अपराध तो अपराध है आपका दिमाग आप के साथ है लेकिन सामने वाली के लिए वो अप्राद है वो वो सही है तो आप ये गलग काम ना करें कि सामने वाला हर बार सही साबित हो और आप गलग साबित हो आप इस आदत को छोड़ दें और हम आप वो आदत छोड़ाने में मदद करते हैं आप मों बताते हैं इस बुराई को ठीक करने की दसकारगर खुमियों पर ठीक दवाएं दवाएं बताने से पहले सातियों बताने यहाँ वीडियो आपकी जानकारी के लिए है कोई भी दवा बिना कुसर्ची की सक्से पूछे ना लीजेगा पिक जाथ कर आए बिना ना लीजेगा कोई एक बता थैं सातियों बताते हैं याज दसकारगर नंबर एक दवा जो हुमियों पेथी में कलेक्टो में ही जरूरत ना ना इसने पर भी समान चोरी करने की बुरी आदत है। इसकी नंबर एक दबावन योपटी में वाह है एपसेंठिनम चोरी करने की समान बुरी आदत है और चोरी करने के बाद उस बात को भूल जाता है तो यहां आपके इंपलसिव रेक्शन होता हो कि आपको चोरी करना अच्छा लगता हो और चोरी करने के बाद समाना भूल जाते हो तो अच्छी दबा है यहाँ आपके इस चोरी का आदत को छोड़ा के आपको समान कर देगी फिर साथ वे किसी को कोई मैनिया हो गया हो मैनिया मींज तो इसको ठीक करने की भी होमियोपेटी में दबा है और दबा का नाम है स्ट्रेमोनियम आप स्ट्रेमोनियम थर्टी दो दोगून दिन में तीन बार हरूस मरीश होजे सकते हैं इसकी समान चोरी करने की आदत है और जब वो मैनिया उसको कोई आता है उसी समय चोरी करता है इंपल्स आती है इंपल्स पर समाल चोरी करता है तो उसकी डबाप चोईस करने की स्ट्रेवूनियम है यहां दबा उसको ठीक करके स्वस्थ कर देगी फिर साथे में किस्टिती आती है कि किसी में यहां क्लेक्टोमेनिया की आदत हो यानि बिलावजा जरूरत ना होने पर भी समाल चोरी करने की आदत हो उसको जूट बोलने की बहुत आदत हो तो अगर कोई व्यक्ति हो जिसको जूट बोलने में बड़ा मता आता हो लाइप बोलने में बहुत मजा आता हो और उसमेहा चोरी करने की बुरी आदत हो तो उससे सिति को ठीक करने की हो में परती में दबा कलकेरिया कार्व थाथी पावर में दो-डोहां दिन में तीर बार हर्मों ब्रेटी ले सकता है इसको समान चोनी करने की आदत है शार जूट बोलिन की आदत है और भाड़ डर्पोग कर देता है तो यहां सारे सिंटम्स हैं तो आपके क्लेक्टोमेनिया को छोड़ने की आदत और आपको इस समाजिक बुराई जिससे आप और उसे ज्यादा अपने से परिसान है वहां निकालने की दबाद केरिया कारते हैं फिर साथ किस्तिती आती है उन मरीजों में कि इनको ए एपिलिप्सी के मरीजों को देखा गया है कि यह चोरी करने की आदत समान बहुत होती है वोगर यह स्थिती है किसी पेशिट को एपिलिप्सी का पेशिंट है और उसको ठीक करने की हुमें उपर यह बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है आटीमीजिया वल्गारिस एपिलिप्सी के फिट पढ़ते हों और उसको चोरी करने की समया आदत हो यहाद अपने समान चोरी करा दूसरे किया से पर आप लड़ने लगें तो के बाद फिर आप लडाई भी बहस और लडाई भी करने पर उतारू है यहा आपको मजा आ रहा है उसमें तूसरे आघ़् को छोड़ाने की हुम्यों पहती है बहुत कारगर दबा है प्लेडोना आप प्लेडोना दोस्व पावर नदो दो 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 उनित में टीम बार ले सकते हैं यहां तब आपकी यहां जो चोरी करने की आदत है समान को बगैर जबुरत होने पर भी इसको भी खतम करेगी और आती उन लोगों में जो लोग तुखी रए ठी कंजोर होने रहते हैं लेकिन फिर भी चोरी करते हैं तो अकर उन छोरी करने के अद़त न जाती हो। उनके लिए डग of the choice थूजा है। पर साथ चानना श्कति हलाद कि आपको नसा करने में आप समान चुराते हैं। चाफयर आपसे नसा करने लिए समान चुराते हैं। तो अधियम थर्टी दो पुन हरो दिन ने एंद मरीद ले सकता है जिसको बगेट सरूरत के भी दूसरे के कर से समान चोरी करने की आदत हो जूद बोलने की आदत हो और नसा करने की आदत हो अधियम उस का ड़क प्टाप जोईस है यहा दवा उस मरीज को ठीक कर देगी कर देगी फिर साथ किस्टिती आती है चोरी की उन लोगों में जो नसेड़ी है साथ में जो है वो जुवारी भी है जुआ खेलते हैं तो इस तरह के लोग जो सड़कों पर घुमते हैं जो नसेड़ी भी है नसा भी करते हैं तरह तरह का एडिक्शन उनमें है और जुआ पतास सर पे लगा लिए तो सोचेंगे राजा है उस तरह ये लोग होते हैं और छोटी मोटी चोरी करते रहते हैं आदत उनमें होती है और उसकी कद्र नहीं करते हैं उसका उसकी कद्र नहीं करते हैं वो चोरी सिर्फ आदत के कारण करते हैं तो ऐसे लोगों को ठीक करने के उन्हों हुम्योपेथी में दवा सल्फर है। सल्फर वानियम की तीन पुराइप पच्छ मिनिट के फासले पर आप हर उस वेक्ति को लेके उसकी मदद कर सकते हैं, जो की चोरी की आदत हो, जुआ नसापत्ती की आदत हो, पक्ता खिलनी की आदत हो, सड़कों पे घूमा करते हो, पर आप रोने लगें, विकिन समान फिर भी आपने में बगाई रुष्ट के दूसरे की दुकान से चोड़ी करा अग्या घर से उसके चोड़ी करा तो अगर इना इस स्थिति आपको हो कि आप समान चोड़ी करते हो फिर आप तुखी हो जाते हो, आपको बड़ा ही अपने म आपको पानी लगेंगे और मस्त रहने लगेंगे, पर साथ के स्थिति आती है कि समान चोड़ी करने की आदत, जो जबरतना उसको चोड़ी करने की आदत आप में हो और आप अपने को रोक ना पाते हो, आपको कॉंसिक्वेंस बताएं कि हो सकता आप जेल सक पहुंचाएं, हो सकता आपके परिवार में बुला कि उगंदार ये बाद कहें आपके घरवालों से, इनको तो चोड़ है, इनको चोड़ी करने की आदत है, लेकिन फिर भी आप च अगर जबाएं स्टेफिस है करिया है, आप स्टेफिस है करिया थाटी दो दो तो दो दिन में टीव बाले लें, आप देखेंगे कि आप क्या है चोड़ी की आदत भी खतम हो गई, और यह जो इंपल्स है चोड़ी करने की वहाँ भी खतम हो गई और आप एक अच्छे बालतीया नहीं होती है लेकिन आप से बजार देती तो इन दो आपको उसको निकालने में आपकी मदद करेंगी, आपको ठीक करेंगी दवाएं बताईएं आपको लेकिन एक चैनकारी देना चाहता हूं कि यहां दवाएं किसी कुसल चीकिसक से पूछ के लिएगा क्योंकि mental condition बहुत complex होती है और जो सामने आपके psychiatrist पैठा है वही आपको सही सला दे पाएगा आपके मन में साथ यह गोई query हो तो अपने query को आप notification पैनल में लिख सकते हैं या हमारे नीचे लिए रहे वार्साइप नमबर पर अपनी query को वार्साइप कर सकते हैं कोशिस करूंगा आपको संतोच जवाब मिल पाए अगर साती हूं आप वह अप्रयास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइन करिएगा शेयर करेंगा अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल इकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे रहा वीडियो यहीं पाते रहिएगा आपका साथी में तिरेर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हम और बहुत बहुत बहँ अजिए हैंश। यवा बबसा लूद कर आगंगो